नमस्ते फ्रेंड्स, digital Seva Gujarat चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि सीएससी के माध्यम से ICICI bank gold loan lead कैसे जनरेट करते हैं। ये सभी वीएलई के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि ICICI bank gold loan lead कोई भी वीएलई जनरेट कर सकता है। इसके लिए कोई भी अलग से यूज़र पासवर्ड नहीं लेना है, सिर्फ सीएससी के यूज़र और पासवर्ड से ही गोल्ड लोन लीड जनरेट हो जाएगी। तो आप वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम आईसीआईसीआई बैंक की गोल्ड लोन लीड कैसे जनरेट करते हैं वो देखते हैं। तो अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में मोजिला फायरफॉक्स या गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। उसमें services dot C S C cloud dot in slash I C I C loan इस लिंक को ओपन करना है। इस लिंक को यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, services dot C S C cloud dot in slash I C I C loan. ये लिंक ओपन करते ही इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। हमें सीएससी के माध्यम से लीड जनरेट करनी है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सीएससी आईडी और यहाँ पे सीएससी का पासवर्ड दर्ज करेंगे। यहाँ पे पासवर्ड दर्ज करेंगे और साइन इन पर क्लिक करेंगे। साइन इन करने के बाद हम स्क्रॉल को थोड़ा नीचे करेंगे और यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, टू व्हीलर लोन और gold loan. ICICI gold loan के बारे में आज हम बताने जा रहे हैं आपको। यहाँ पे हम गोल्ड लोन पे क्लिक करते हैं। गोल्ड लोन ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमें जो बॉक्स में बताई गई डिटेल है वो कस्टमर की फिल करनी है। इसमें सबसे पहले हम यहाँ पे पहले ऑप्शन में जाएंगे। यहाँ पे पुरुष है तो हम मिस्टर सिलेक्ट करेंगे, अगर स्त्री है तो हम मिस सिलेक्ट करेंगे। यहाँ एग्जांपल के तौर पे हम एक पुरुष का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे मिस्टर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ फर्स्ट नेम में हम कस्टमर का नेम ऐड करेंगे, मिडिल नेम में उसके फादर का नाम ऐड करेंगे और लास्ट नेम में उसकी कास्ट को एंटर करेंगे। और मोबाइल नंबर जो कस्टमर का है वो यहाँ पे देना है, जो रेगुलर नंबर हो उनका। यहाँ पे हमें लोन के अमाउंट, मतलब वो कितना गोल्ड बैंक में रखना चाहता है उस हिसाब से हम लमसम यहाँ पे लिखेंगे। समझ लो आपके पास 10 ग्राम गोल्ड हो तो यहाँ पे थर्टी फोर्टी थाउजेंड लिख सकते हैं। यहाँ पे हमें लमसम अमाउंट ही लिखना है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड लिख रहा हूँ। बाद में यहाँ पे अपना स्टेट सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ आप कौन से district से बिलोंग करते हो वो सिलेक्ट करना है। district सिलेक्ट करते ही आईसीआईसीआई बैंक की कहाँ कहाँ ब्रांचें हैं यहाँ पे सब district में दिख जाएगी। यहाँ से हमें सिलेक्ट कर लेना है।
यहाँ पर जैसे सिलेक्ट करते हैं तो हमें यहाँ ब्रांच का नेम आ जाएगा कि वो ब्रांच कहाँ पे है, उसका पिन कोड आ जाएगा। सारी डिटेल ओके है तो हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही इस प्रकार की डिटेल हमारे सामने आ जाएगी। इसमें C S C I D रहेगा, लीड नंबर रहेगा, बी एस ए कोड रहेगा और बैंक का नाम रहेगा। इस प्रकार लीड जनरेट करने के बाद इस पेज का प्रिंट करके कस्टमर को दे देना है और जो ब्रांच सिलेक्ट की है वहाँ पे भेज देना है। वहीं से बैंक आगे की प्रोसेस करेगी। बस ये एक सिंपल सी प्रोसेस है जिसमें सिर्फ दो मिनट में ही कस्टमर की लीड जनरेट हो जाती है। तो इसी प्रकार के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.